गाइस, क्या आपको पता है dogecoin पहले एक मीम था जो अब पैसा बन चुका है। गाइस, सही सुना आपने, dogecoin पहले एक मीम था जो अब पैसा बन चुका है। इसका सफ़र है मीम टू मनी, मीम से लेके मनी तक का सफ़र है। अब आपके दिमाग में कुछ सवाल आए होंगे कि dogecoin है क्या, ये इतना ज़्यादा फेमस कैसे हुआ और इसकी इंडियन रुपीज़ में कितनी वैल्यू है। तो गाइस, मैं आपको इन सारे सवालों का जवाब दूंगा आज की इस वीडियो में। तो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, क्या आपको पता है dogecoin सबसे पहले 2013 में यानी 2013 में अपीयर हुआ था। उस टाइम डॉग का एक मीम बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रहा था, जिसमें शिबा इनू ब्रीड का एक डॉग, जो कि एक जापानीज ब्रीड है, एक टेढ़ी नज़र से देखता हुआ नज़र आ रहा था, जो कि दिखने में बहुत क्यूट लग रहा था। गाइस, उस टाइम bitcoin ने भी पूरी दुनिया में अपनी धाक जमा रखी थी। वहाँ पे पूरी दुनिया में सिर्फ bitcoin की ही बातें हो रही थी। गाइस, आपको बता दूं मैं कि bitcoin एक cryptocurrency है। cryptocurrency के बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस, उस टाइम जब bitcoin इतना फेमस हो रहा था, तब आईबीएम के एक इंजीनियर जैक्सन पाल्मर और अडोब के एक इंजीनियर बिली मार्कस ने मिलके सोचा कि हम खुद का एक cryptocurrency बनाएं। cryptocurrency का मतलब होता है डिजिटल मनी, ऐसा मनी जो आपके हाथ में नहीं है लेकिन आप फिर भी उससे पूरी दुनिया में कुछ भी चीज़ खरीद सकते हैं। इनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है गाइज। तो इन्होंने सोचा कि हम खुद का एक cryptocurrency इन्वेंट करें और उस टाइम डॉग का मीम बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा था और bitcoin भी साथ में ही बढ़ता जा रहा था, bitcoin की वैल्यू भी। तो इन्होंने उस डॉग के मीम और bitcoin को जोड़ा और एक नया करेंसी बना दिया जिसका नाम पड़ गया dogecoin. गाइस, dogecoin उस टाइम पे इतना फेमस हुआ, लोग इसको बहुत ज़्यादा ख़रीदने लगे। इनको लोगों को लगता था कि एक मीम का पैसा, वो इसको सोच के बहुत ज़्यादा ख़रीदने लगे। इसको पहले तो मजाक में ही लिया गया, लेकिन 2017 में जब रेडिट की एक कम्युनिटी पे इसकी नज़र पड़ी तो इसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई। फिर अभी आप देख सकते हैं कि Elon Musk ने भी एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि जो dogecoin है वो हमारे आने वाले ज़माने का पैसा है, इसको हमें स्टोर करना चाहिए कि अगर दुनिया ख़त्म भी हो गई तो हमें इसको बचा के रखना चाहिए। तो उन्होंने एक dogecoin पे को मून पे भेजने का फैसला किया है। गाइस, सही सुना आपने, dogecoin मून पे। बस Elon Musk के ये बोलने की ही देर थी तो जो dogecoin की कीमत थी, जो पहले 0.50 पैसे थी, कैसे ही सुना आपने, पहले 0.50 पैसे थी dogecoin की कीमत, जो कि अब बन चुकी है फिफ्टी रुपीस। यानी गाइस अगर आपने आज से छः महीने पहले एक लाख रुपए इन्वेस्ट करे हुए हैं dogecoin में, तो वो अब एक करोड़ हो गए। और अगर आपने एक करोड़ इन्वेस्ट करे हैं तो वो सौ करोड़ हो गए। हाँ गाइस, इतना ज़्यादा बढ़ गया उनके एक ट्वीट से dogecoin की वैल्यू। गाइस और मैं आपको बता दूं कि dogecoin में इन्वेस्ट करना बहुत ही रिस्की हो सकता है। जैसे म्यूचुअल फंड्स में अपन रिस्क उठाते हैं, उसकी प्राइस कभी भी ऊपर नीचे हो सकती है। dogecoin का भी ग्राफ ऐसा ही है, कभी उसकी प्राइस एकदम से ऊपर जाती है, कभी उसकी प्राइस एकदम से नीचे आ जाती है। गाइस आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर आपको bitcoin पे भी एक डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो हमें बताइए। इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।